नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग टॉप ऐसे फाइव फूड्स के बारे में बात करेंगे जिन्हें आपको अवॉइड करना चाहिए, जिनमें से नंबर वन पर है फ़िश प्लस milk, क्योंकि जब आप इन दोनों को कंबाइन करते हैं तो ये बहुत सारी प्रॉब्लम्स करते हैं, जिनमें से कॉमन प्रॉब्लम है वाइट पैचेस। वाइट पैचेस पूरे हाथ चेहरे पे देखने के लिए मिलते हैं और जो लोग भी साथ ही साथ ये खाते हैं ना दूध मछली, इनके साथ क्या होता है, इन्हें मेटाबॉलिज्म की प्रॉब्लम बनी होती है, क्योंकि इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही ज़्यादा पॉइजनस होता है हमारी बॉडी के लिए, तो हमेशा इसे नेगलेक्ट करना चाहिए। और सबसे बड़ा साइड इफ़ेक्ट ये होता है इन दोनों को कंबाइन को खाने से, हमारा जो ब्लड होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा एसिडिक हो जाता है। नंबर टू पर है कि घी प्लस दही। घी दही को भी अवॉइड करना चाहिए। दही दही अपने आप में बहुत अच्छा सोर्स होता है प्रोटीन का, बहुत अच्छा आप इसे खा सकते हैं, बहुत अच्छे इसके इफ़ेक्ट्स देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन इनका कॉम्बिनेशन आपके हार्ट को इंजूज कर सकता है, उसे साइड इफ़ेक्ट दे सकता है। दही को जनरली आप लोग दिन में खाना प्रेफर करें एंड जो घी है उसे रात में खाना प्रेफर करें, वरना आपके मेटल मेटाबॉलिज्म को भी डिसअपॉइंट कर सकता है और बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम कर सकता है। नंबर थर्ड पर है कि सलाद। जनरली हर व्यक्ति अपनी डेली डाइट में सलाद को ऐड करता है, कोई बुराई नहीं है इसमें, लेकिन यदि आप ककड़ी को और टमाटोज़ को साथ खाते हो तो इनको डिफरेंट एंजाइम्स की ज़रूरत होती है डाइजेस्ट होने के लिए, तो ये गैस जैसी प्रॉब्लम आपको अकर कर सकता है। नंबर फोर पर है पानी। अब आप बोलोगे पानी पीने से तो ज़िंदगी चलती है, पानी पीना थोड़ी ना छोड़ोगे, लेकिन यदि आप मूंगफली खाते हो, मूंगफली खाने के बाद यदि फिर आप पानी पीते हो ना, तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा गंदी बात हो जाती है, क्योंकि इन दोनों को कंबाइन कभी नहीं जमता, क्योंकि पानी और दूध कभी नहीं बनता है। लास्ट नंबर आता है फाइव वाला हमारा दूध और सॉल्ट का, क्योंकि milk और सॉल्ट का कॉम्बिनेशन भी बहुत ही ज़्यादा एडवेंचरस होता है। जनरली ऐसा नहीं होता, सॉल्ट जो होता है उसे बहुत सी चीज़ों में यूज़ किया जाता है, जैसे कि सॉल्ट है, सॉल्ट को बहुत सारे प्रोडक्ट में यूज़ किया जाता है, लेकिन दूध के साथ उसे ऐड नहीं किया जाता है, क्योंकि जो सॉल्ट होता है ना उसकी कुछ अपनी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, milk की कुछ अलग होती हैं। हालांकि आप सॉल्ट को दही में मिला के खा सकते हो, बहुत सारे लोग खाते भी हैं, लेकिन इसका सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है, लेकिन दूध के साथ आपको नमक नहीं खाना है।